आपको दिखा देते हैं कुछ तस्वीरें जो पहाड़ों से आ रही हैं। यहाँ पर भारी बर्फबारी के बीच पर्यटक पहुंच तो रहे हैं, लेकिन कई ऐसी सड़कें हैं जो इस वक्त बर्फबारी की वजह से बंद हो गई हैं। गुलमर्ग में भारी बर्फबारी की वजह से सड़कों पर आवाजाही बाधित हुई है। सड़क पर बर्फ की मोटी परत जम गई है। बर्फ की सफेद चादर ने हर तरफ से पहाड़ों को घेर लिया है। गुलमर्ग में ड्रोन से ली गई ये मनमोहक तस्वीरें सामने आई हैं। हालांकि ड्रोन से ली गई ये तस्वीरें सुंदरता का तो पैमाना हो सकती हैं, लेकिन मुश्किलों का पैमाना नहीं है।
पूरे कश्मीर में पिछले 5 दिन के दौरान जमकर बर्फबारी हुई और इसमें रफ्तार और तेजी रविवार को पूरे कश्मीर में भारी बर्फबारी के बाद देखी गई। सोमवार को तो मौसम जरूर संभला है, लेकिन अभी भी बादलों से पूरा आसमान जो है घिरा हुआ है, जिससे तापमान में फिलहाल कश्मीर में स्थिरता है। लेकिन आने वाले दिनों में कश्मीर में जमकर हुई इस बर्फबारी का असर पूरे कश्मीर में देखने को मिलेगा, जहां तापमान बहुत ज्यादा लुढ़केगा, दिन में नहीं बल्कि रात में -5 तक आने वाले दिनों में श्रीनगर का तापमान जाने की आशंका जताई जा रही है। यही कुछ हाल कश्मीर के पहाड़ी इलाकों और पर्यटन स्थलों का भी होगा। लेकिन इस बर्फबारी ने कश्मीर में लोगों को काफी जो है उत्साहित कर दिया है। साथ ही साथ जो है पर्यटन भी इस बर्फबारी के बाद कश्मीर में अब बढ़ेगा भी और बढ़ने भी लगा है। यहां तक कि पिछले 2 महीने से जिन विंटर गेम्स का इंतजार हो रहा था गुलमर्ग और कश्मीर के दूसरे पर्यटन स्थलों पर, उनमें भी अब तेजी आएगी और कश्मीर के साथ साथ लद्दाख में भी विंटर गेम्स का आयोजन होगा। फिलहाल मौसम विभाग का कहना है कि आने वाले कुछ दिनों तक कश्मीर में कोई बर्फबारी तो नहीं होगी, लेकिन कड़ाके की ठंड से कश्मीर के लोगों को जूझना पड़ेगा। अगर हम इस बर्फबारी की बात करें तो जिस अंदाज से प्रशासन ने कश्मीर में हुई इस बर्फबारी से निपटने के लिए व्यापक इंतजाम किए थे, क्योंकि 2 महीने तक पूरा सूखा था पूरे जम्मू कश्मीर में, दिसंबर और जनवरी बिना बर्फबारी के बीता। उस बीच मात्र 24 घंटों के भीतर कश्मीर के सभी राजमार्गों को जो है यातायात के लिए खोल दिया गया।